नमस्कार साथियों कैसे हैं आप लोग उम्मीद करते हैं अच्छी होंगे चलिएगा आठवी क्लास में आपका स्वागत है आज की क्लास में हम रिजनिंग के और कोश्चन देखने वाले हैं ठीके यह आठवी क्लास हो गई है पीछे हम साथ क्लास को कर चुके हैं यदि आप वो क्लास नहीं देखे हैं तो जाके देख सकते हैं सारी क्लास प्ले लिश्ट में डाल दी गई है ठीके और हमारा में टार्गेट हम लेके चल रहे हैं रेलवे आपका आर्पी एफ एंटी बिसी हम मेस की सीरीच को भी कर रहे हैं, रिजनिंग को भी कर रहे हैं एक दिन मेस की, एक दिन रिजनिंग की लगातार सीरीच आ रही है अच्छे से पढ़िए बैतरी मेनत करिए ठीके बाई question आपके सामने है, जिसको आता है बड़िया वीडियो को रोक के बनाईए जिसको नहीं आता है, समझीएगा चलिए, यहाँ पर सिरीच चल रही है हमारे सामने और मैं फिर बोल रहा हूँ, अगर आपको number याद है तो यह चीज आपके लिए बहुत सरन है तो यह कितने पर आता है, चार पर आता है यह साथ पर आता है साथ से ग्यारा हो गया, ठीक है तो पहले हमें दिखा कि चार से साथ हो रहा है के प्लस हुआ यहाँ पे, तो तीन प्लस हुआ फिर यहाँ पे साथ से कितना हो गया फिर 4 प्लस हुआ, 3 प्लस हुआ, फिर 4 प्लस हुआ, तो अब कितना प्लस होगा, फिर 3 प्लस होना चाहिए, तो 18, 20, 20, 20 हो जाएगा, और 21 पे U आता है, U आता है, हमें दिख रहा है, दो option में U है, second वाले में और third वाले में, चली आगे बढ़ते हैं, और भी कुछ है क्या, इ 13 और 4, 17, और 17 और 3 कितना होगा, 20 होगा, 17 और 3, 20, 20 पे T आता है, तो आप इसमें में 3 नहीं जोड़ोंगा, आप कितना जोड़ेंगे हम लोग, हम 4 जोड़ेंगे, ठीक है, क्योंकि जब हम यहां जोड़े, 17 में 3 जोड़े तो 20 हुआ, तो 20 में 4 जोड़ेंगे, तो कितना ह होगा 24 और 24 पे क्या आता है तो X आता है ठीक है कोडिंग डिकुंडिंग के नंबर में याद करवा रखे हैं आप जाके किलास देखिएगा आपको भी याद हो जाएगे और याद है तो सवाल उड़ाईए ठीक है क्या हो जाएगा UX यह आपका अंसर होगा अगला सवाल निम्न लिकी सेट की श्रंगलाए अब यहाँ पर करना क्या है दियान से सुनिएगा आपको एक सेट दे रखा है जिसको इसको अपता है समूहन भी कहते हैं ठीक है समूहन और ही आपकी एक्जाम में कोशन यहाँ से ठीक है SSE में भी आते हैं रेलेव में भी आते हैं थोड़ा समझिएगा यहाँ पर यह काम करना हमें कि इसका जो तरीका है वह तरीका किस ऑप्शन में में चारा है हमें वह देखना है लोजिकल दिमाग लगाना वह थोड़ा सब हो जाएगा तो हम देखते हैं यहाँ पर इन तीनों का जो रिलेशन है ऐसा रिलेशन किस ऑप्शन में नजर आ रहा है तो गुड़ू आपको एक चीज बता दू सी जी सी में यहाँ पे आपको अगर त्रिपलेट याद है त्रिपलेट मैस में पड़ी होगी आपने कि तीन चार के साथ पांच होता है छे आट के साथ दस होता है तो यहाँ पे हमें दिखरा है छे आट के साथ दस तो केसी त्रिपलेट आपको नजर आ रही है का तो त्रिपलेट हमें ऑप्शन नंबर सी में नजर आ रही है कि पांच बारा के साथ क्या होता है तेरा होता है पांच बारा के साथ तेरा होता है रिपलेट कहां लगती है बैया समकौन तिर्गूज में पता होगा कर्ण का वर्ग बराबर लंब का वर्ग प्लस के आधार का वर्ग यानि बीच वाली संख्या का वर्ग आसपास वारी संख्याओं के वर्ग के योग के बराबर है ऐसा हम बोल सकते हैं सी वाला हमारा अंसर हो जाएगा देखिए इस कोश्चन को यहां कोई त्रिपलेट नहीं है मेरे भाई यहां पर सरी के बहुत सारे लगते हैं मैं आपको सभी टाइप के सवाल करवा रहा हूँ यहां पर जैसे कि माल लीजिए कभी सभी की सभी एकी संख्याओं के मल्टिपल होती है अब यहां हम देखें तो गुड़ो आपको दिख रहा होगा कि नो चोग छतीस होता है आसपास वाली संख्या का मैं गुड़न्फल देख हूँ तो 9 चो कितना होता है? लेकिन 36 किसका स्केर है? लेकिन 36 जो होता है छे का स्केर होता है तो उसमें बीच में 6 लिखा हुआ है अब हम देखते हैं यहां पर तो यहां हम गुड़ो करें 14 का scale कितना होगा 196 और अगर आसपास वाले का गुणा करते हैं तो 8, 2, 16, 16 के पीछे 6 आता है 18, 2, 36 की 6 हासिल कितना होगा 3 18, 1, 19, 20 नहीं जी पहले option से नहीं होगा ठीक है फिर किससे देखते हैं हम लोग इसको देखें तो ये हो जाएगा 8, 5, 72 नहीं होगा इससे भी 15 का वर्ग नहीं बनेगा इधर देखते हैं तो 12, 72 होता है बलकि 8 का scale क्या होता है 8 का scale तो 64 होता है ठीक है तो हम क्या कर सकते हैं इसको देखिएगा 12 का scale होता है 144 और अगर हम 26 क्या लिखा है ये 24 अगर 24 में हम 6 का गुणा कर दें तो 64, 24 की 4 हांसिल दो 6, 12, 12 और दो कितना हो जाएगा 14, यानि 144 आ रहा है और 144 किसका वर्ग है तो 12 का वर्ग है तो ये तरीका इसमें सहिसार तरीके से लग जाएगा ठीक है, मतलब कि आस्पडोस की संख्या का गुणा किया है और उसका वर्ग मुल किया है तो वो आ जाएगा या फिर आप देख सकते हो कि संख्या का वर्ग है तो यहाँ पे ये जो 144 से किसका वर्ग है 12 का वर्ग है अगला सवाल देखिए क्या तरीका चल रहा है यहाँ पर अंतर भी चल सकता है अंतर भी समानता रखेगा जैसे मान लीजिए हैं 6 का अंतर है 7 का अंतर है तो जो आंसर होगा उसमें भी 6-7 की स्रीच चलेगी ठीक है यहाँ क्या नजर आ रहा है भहिया आप देख सकते हैं कि यह एक अभाज्य संक्या है यह एक अभाज्य संक्या है यह भी एक अभाज्य संक्या है अभाज्य संक्या को हम प्राइम नंबर बोल सकते हैं ठीक है प्राइम नंबर अभाज्य संक्या क्या होती है वो संक्या जो खुद के पाढ़े से कटे स्वयम के पाड़े से कटे अन्य किसी से नहीं कटे जैसे कि बात सुनिएगा सत्रे सत्रे अभाज्य है केवल सत्रे से ही कटता है और एक से कट जाएगा और किसी से नहीं कटेगा ठीक है और जो तीन या तीन से अधिक पाड़े से कट जाए वो होती है भाज्य संख्या, जिसे आप मान लीजी पंद्रे, पंद्रे तीन से कड़ जाएगा, पास से कड़ जाएगा, पंद्रे से कड़ जाएगा, एक से कड़ जाएगा, तो तीन और तीन से अधिक संख्या उसे जो कड़ जाए, वो कौन सी संख्या होती है भाज्य संख् सबसे चोटी अभाज्य क्या होती है जानते हैं आप सबसे चोटी अभाज्य संख्या होती है दो अब बोलेंगे दो तो सम होती है होती है पर वो अभाज्य भी है ठीक है चलिएगा तो ये अभाज्य है ये अभाज्य है ये भी अभाज्य है 21 अभाज्य नहीं है तो गलत हो ज पंदरे जो है गुडू किससे करता है तो पंदरे आपका तीन से करता है तो ये वाला option बिलकुल सही हो जाएगा आप देख सकते हैं जो भी इसमें संख्या दी है 47, 47, तर पन ये सभी के सभी कौन से संख्या है गुडू? अबाज्य संख्या है option number D हमारा answer हो जाएगा चलिए वईया करिए इसको इसमें क्या answer होगा वीडियो रोक के बनाना है अपने को भी ठीक है ताकि भैतरिंग प्रैक्टिस हो अच्छा देखिए यहाँ पे हमें दिख रहा है दो सती चौदा दो सती चौदा और यह दिखा है दो अठी सोला मतलब एक बार इसका साथवा मल्टिपल है और एक बार आठवा मल्टिपल है ठीक है तो हम यहाँ देखते हैं दो सती दो के पाड़े में साथ आता ही नहीं सती तो गया भया चार चोप सोला यहाँ देखिएगा तीनो सतो 21 और तीनो आठो 24 तो यहाँ फोलो हो रहा है तो option number B हमारा answer हो जाएगा समझ गए क्या follow हो रहा है पहले 7 का गुणा फिर 8 का गुणा पहली संख्या में तो इसमें 7 का गुणा करेंगे 321 इसमें 8 का गुणा करेंगे 324 हो जाएगा आजी एक और बात आप ये भी देख सकते हैं कि सर जो संख्या है जो सवाल है जिसे ये सवाल ये पूरा 2 का multiple है मतलब ये पूरा 2 से विभाजित होता है तो ये जो पूरा आपको दिख रहा है ये पूरा 3 का multiple है 3 से विभाजित होता है ये पूरा आपको दिख रहा है, दो से विभाजित होता है, है ना, लेकिन यहाँ पर खास बात क्या है कि इसके जो आगे नंबर है दो, इन दोनों को काट सकता है, ये इन तीनों को काट सकता है, क्योंकि उसी के तो multiple है, तो कटेगी कटेगा उतो, ठीक है, यहाँ देखे, चा यहाँ पर देखे, चे का स्केर 36 होता है, आप जानते हैं, चे का स्केर 36 होता है, और उसने 36 को पलट के लिख दिया, कितना लिख दिया, 63, मतलब 6 पहले लिख दिया, तीन बाद में लिख दिया, समझ पा रहे हैं आप लोग तरीके को, चे का स्केर 36 और उसको वल्टा लिख दिया तो हम देखें साथ का स्केर उन पचास तो उन पचास को 49 को 94 लिखना था इस्ने नहीं लिखा 41 कप से हो गया मतलब呀 24 तो होनी सकता इधर देखते हैं तो 8 का स्केर क्या है 64 बिलकुल सही है और 64 को 64 को क्या लिख दिया जाये 46 से तो सही हो जायेगा यानि option number B हमारा answer होगा साहिए option number B ठीक है भईया आगे बढ़ने से पहले एक और question है इसमें आप logic लगाईएगा और जो भी answer है वो comment में देखे जाईएगा मैं लिग दे रहा हूँ RW का पहला सवाल ठीक है जो भी है थोड़ा से देखिएगा क्या logic चल रहा है इसके अंदर क्या नहीं चल रहा है अगले सवाल पर आजाते हैं हम लोग चलिए करे मेरे भाई question में आपको नजर आ रहा होगा यहाँ पर इसका सम्मंद जिसे इससे है तो इसका सम्मंद किससे होगा यह चीज है तो आप देख सकते हैं पर आता है तो यह चार पर आता है यह तेरा पर आता है तो यह चौदे पर आता है यह तेविस पर आता है तो यह चोईस पर आता है सीधी बात नो बकवास के प्लस हो रहा है तो सर एक प्लस हो रहा है एक प्लस हो रहा है तो जैसा सलुग इसने इसके साथ किया है वेशा यहां पे हो जाएगा तो देखिए भाईया एक में एक जोड़ेंगे तो दू आएगा यानि कि B 11 और कित्ता होता है 12 होता है यानि कि L 21 और कितना होगा 22 होता है यानि कि V B L V किस option में है तो चोथे option में दिखरा है ये अंसर हो जाएगा B.L.V आगे बढ़ते हैं अगले सवाल पर बनाईए भाईया सिरीज देखिए क्या अंसर आ रहा उसका 2, 7, 14 और क्या दिया है 23, और हमें दिया है 34, ठीक है कुश्चन मार्क, पता करना है भाईयो देखो सिरीज में जादा बढ़ने रही है तो difference हो जाएगी लग रहा है क्योंकि देखो सिरीज जादा जादा बढ़ती है तो वहाँ गुने का सीन चलता है कम हो रही है तो घटता लेकिन यहां तो संख्या बढ़ रही है और इतनी भी नहीं बढ़ रही है तो हम लोग difference लेंगे क्योंकि देखो तेवी से तेवी सका डबल हम करते है तो 40 को पार कर जाता पर डबल नहीं हो रहा है ना तो difference लेते हैं साथ में से दू गए तो 5 ठीक है यहां कितने का अंतर है साथ का अंतर है अगर मैं हम यहां देखते हैं तो यहां कितने का अंतर आ रहा है मेरे भाई 13, 4, यहां 8 का अंतर है कि 9 का अंतर है भाईया तो यहां 9 का अंतर नजर आ रहा है बिल्कुल 9, 4, 13, फीक है आगे बात करते हैं तो 4 में से 3 गए तो 1 यहां 3 में से 2 गए तो 1 यहां 11 का अंतर है अब किसका अंतर आएगा अच्छा यह अबाज्य संक्या है कि विशम संक्या चल रही है पाँच अबाज्य है साथ अबाज्य लेकिन नो अबाज्य नहीं है नो विशम संक्या है तीन से करता है आप भी जानते है नो से करता है तो ये विशम सम्क्या है 5, 7, 9, 11 तो 11 के बाद हमारा नंबर आएगा 13 को लेना है ठीक है तो ये हो जाएगा 4 और 3, 7 हो जाएगा दोस्त और 3 और 1 कितना हो जाएगा 4 हो जाएगा 47 ओप्शन में है तो आपका अंसर हो जाएगा पहला वाला ठीक है आके बढ़ते हैं अगले सवाल पर बनाईए क्या तरीका है इसके अंदर ये सभी रेले के प्रिविएस कोश्चन है जो एक्जाम में पूछे गए हैं ठीक है भाई यहाँ पर बात करते हैं 12 गुना 16 तो 12 गुना 16 कर दें क्या 12 गुना 16 करने पर यह आजाएगा फिर क्या है इसा नहीं होता 16 गुना 32 कर सकते हैं 16 गुना 32 की 2 हासिल कितना हो जाएगा 3 16 एकं 16 16 और 3 हो जाएगा 19 192 एक और करता हूँ में 14 गुना 18 लिखा हैं वापे करते हैं गुना क्या हो रहा है 14 गुना 18 18 गुना 32 की 2 हासिल हो जाएगा 7 18 एकंगा 18 हो जाएगा ठीक है 7 सा 14 और एक 15 की 5 हासिल एक कितना हो जाएगा 2 अब देखना मजे की बात आप देख सकते हैं कि यह 188 है हमें इसमें जादा डिफरेंस में दिख रहा है अगर इसमें से मैं 4 कम कर दू तो 188 आजाएगा 12 में से 4 गए तो 8 यहां 18 बचेगा तो एक बार यहां भी 4 कर पद देखते हैं तो 12 में से 4 गए तो क्या बचेगा 8 बचेगा तो यहां 24 हो जाएगा 248 क्या वहाँ पे 248 है क्या बिलकुल है यानि हमारा तरीका सही होने वाला है फिक है तो हम से क्या पुछा है गुडू 16 गुणा 20 то यहां कर देते हैं 16 गुणा 20 तो आप भी जानते है 16 गुणा कितना होता है 32 32 यानि 320 हर बार 4 गटा रहे हैं तो यहां भी K- कर देंगे 4 मैंश कर देंगे 10 में से 4 गए तो 6 बचेगा यहां कितना बचेगा, एक बचेगा 316, 316 हमारा अंसर हो जाएगा, option number C में नजरा रहा है 316 हो सकता है और भी कोई तरीका लग रहा हो, ठीक है सवाल एक तरीके अनेक, ठीक है अगला परस्व लीजिए सब्द कोश यह कोशन तो SSE का भी फिवरेट है और रेलवे का भी है दो एक्जाम में बनते ही बनते हैं आसे सवाल शब्द कोश के हिजाब से जमाईए देखो भई, शब्द कोश के उपर मैंने special एक वीडियो बना रखी ही, जिसमें सारे कोशन करवाए हैं बहुत सारे, ताकि आपको किसी से कहीं तक कोशन डाउट नहीं आएगा बाकि अभी भी समझीए, इसमें चुली होता क्या है गुड्डू, हमें न numbering बोलना है, और जो numbering पहले आती है, उसे हमें number दे देना है इसने बोला है, अंत में कौन सा शब्ड जाएगा, चलो अंत का तो निकाली लेंगे, लेकिन हम लोग सभी को solve करते हैं आपे, यहां से सुनिएगा, जैसे mobile में हमने आपने चारो नाम सेव करें, तो आखरी में नाम किसका आएगा, सबसे पहले किसका आएगा, यह कुशन है, तो हम देखते हैं, सतरे, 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 यहां पता नहीं चला, छोड़ो, यह 21, 21, 21, यहां भी पता नहीं चला, अब देखेगा, एक, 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 यहां भी पता नहीं चला, बोले, पता चलेगा, की नी सर, चलेगा, आगे पता चलेगा, ठीक है, और अभी यहां सब कॉमन है ना, अब देखो, 12, 18, 18, 22, अ पहले आना चाहिए, सहमत है आप लोग, अब देखिएगा, जिसका हो गया है, मतलब जिसकी booking हो गई है, दोबारा उसके पास नहीं जाना है, तो यहाँ पर जो बारे हम लिग देना पहले वाला, तो अब उसको compare नहीं करना, उसको देखना ही नहीं है, अब इधा देखिएगा यहाँ पर आर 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 लिखा है, आर नहीं है यहाँ ठीक है, यहाँ है अठारे अठारे बावीज, अठारे अठारे बावीज, तो आप भी जानते हैं बावीज बड़ा नंबर है, तो बताओं मैं आपको यह आकरी में आएगा, और इन दोनों में दूसरा तिसरा हो उसने बोला था, अंत में कौन्शा सब्दा आएगा, तो यह आ जाएगा, खतम, और अगर हम numbering देखे भी थाई, कि एक्चल में किसकी numbering क्या है, तो देखो, 18,18 हो गया, अब देखना, अठारे, अठारे, फिर यह इचारे, और फिर यह 20 हो गया, अठारे, 20, तॉ आपको पत करते हैं कि यह जो फॉर्थ वाला है इसे हमारा अंसर हो जाएगा ठीक है इन्पोटन कोश्चन है और प्रेक्टिस करेंगे तो बैथरी हम हो जाएगा आगे बढ़ते हैं अगले सवाल पे चलिएगा यहाँ पे क्या बात हो रही है दोस्त साथ से नो हुआ दो प्लस दिख रहा है हमें ठीक है और पंद्रे से बारे हुआ तीन माइनस हो गया है ना सही है चाउदा से सोला हुआ फिर दो प्लस हुआ ठीक है तो क्या पाच से तीन गटाएंगे तो दू आएगा क्या बिल्कुल पाच में से तीन गटाएंगे तो दू आ जाएगा तरीका समझ में आ गया यही तरीका हम किसमें लगा देते हैं क्राइब में तो चलिए दोस्तों अगर मैं बात करूं यहाँ पे सीडी सी समझिएगा कि तीन में से दो मतलत जोडना है पहले तीन मे दो जोड़ेंगे तो पाच यानि ए आएगा और अठारे में से तीन गटाओं तो पंदरे होगा यह ओ आएगा ई ओ एक ही ओप्सन में ए ओ है यह अंसर हो जाएगा बहुत ही प्यारे तरीके से और गहराई में चलें तो आप देख सकते हैं नो में दो जोड़ेंगे नो दो तो बी आता है दो नमबर पे लेकिन यह 28 पे भी आता है और 28 में से तीन गटाएंगे तो क्या आएगा पचीस और पचीस पे वाई आता है तो मैं यहाँ वाई लिख सकता हूँ ठीक है वर्ण माल आपको पता होगी ए से लेकर कहां तक होती है जेड तक होती है यानि इसमें 28 में से गटा दिया पचीस आ गया हमारा अंसर हो जाएगा अप्शेन नमबर फोर्थ वाला लीजी दोस्त नेक्स्ट प्रस्ट हो गया गणिती ये संक्रियाए का सवाल है इन्पोर्टेंट है प्यारा सवाल है हो गया होगा आपसे देखना मेरे भाई बोर्ड मास का नियम लगाना है यहाँ पर थोड़ा सा देख लीजिए एक सो साथ है ये ठीटा है ठीटा की जगर क्या यूज करना है आप सब ये देख लो पेले ठीटा से आसा है गुणा तो गुणा कर दे रहे हैं तीनेसा के सम ये टोकरी के अंदर प्लस जो है ये माइनस को डिनोट करता है तो माइनस और ये हो जाएगा 64 ओके अलफा अलफा की जगर क्या था गुणा क्या हो जाएगा नू निकालते हैं इसका अंसर देखिएगा क्या सही है कि गलत है अब यहाँ पर देखें तो आपको पता है पहले भाग होता है फिर गुणा होता है फिर जोडते हैं फिर गटाते हैं यही नियम होता है बोर्ड मास का तो ये माइनस ये 8 ऐसा के ऐसा और उदर में गुणा कर देता हूँ 9, 2, 18 पहले गटा नहीं सकते पहले गुणा होगा 9, 2, 18 321 ऐसा के ऐसा आप जानते हैं माइनस माइनस प्लस होता है लेकिन चिनने किसका आएगा माइनस का आएगा ठीके, आप देखते हैं यहाँ पे 18 और 8 कितना हो जाएगा भीया यह हो जाएगा 8 और 16, 26 हो जाएगा ठीके, घटा देते हैं तो 11 में से 6 गए तो गुणा 5 हो जाएगा और यहाँ 11 में से कितना बचेगा यहाँ पे 31 31 में से 2 जाएगा तो 29 आजाएगा 295 आपका अंसर होगा किस option में है तो पहले option में नजर आ रहा है 200 पिच्चान जिसका भी 200 पिच्चान उठा बिल्कुल सही जवाब 295 क्या कह रहा है सवाल एक गाउं में कुछ सुनार शाक्षर है ठीक है तो कौन सा आरेक कौन सा आरेक सुनारों को दर्शाता है शाक्षर सुनारों को ठीक है भी या इसमें किरा है गाउं में कुछ सुनार जो है वो शाक्षर है अगर आपने मुझे से वेन डाइगराम पढ़ा है तो आपको पता होगा मैंने कुछ यानि सम वाला कंडीशन आपको बता रखी है कि सम का केस इसे बनता है यह वाला यह वाला सम का केस होता है यहाँ पर यह बताया जाता है कि कुछ A, B है तो कुछ B, A है कुछ A B है तो कुछ B A है तो यहाँ पर जो बात हो रही है भाई यहाँ पर हम मान लेते हैं कि G सुनार है तो L जो है वो शाक्षर हो गए तो यहाँ पर उसने बोला है कुछ सुनार शाक्षर है तो फिर B वाला हमारा सही होगा कुछ सुनार साक्षर है यह condition यहां हमें नज़रा रही है ठीक है तो यह वाला सही हो जाएगा तो B कहां है यह रहा देख लो भाई या इसमें option उबर खावड़ दिये है आकरती B है लेकिन option पहला वाला लगाएंगे क्योंकि पहला वाला लगाते हैं इसका मतलब आपका answer B है next present समझ गए भाईया यह आकरती किस आकरती में छूपी हुई है आई होब आपको सई से नज़रा रहा होगा इसमें तो यह आकरती किसमें नहीं थे हमें यह देखना है और यहां पर दियार रखना आपको गुमाने की permission नहीं होती है तो आकरती को गुमाईएगा नहीं पर यह देखिएगा सेम टू सेम है आप देख सकते हैं मैं इसको हटा देता हूँ तो यह आकरती चोथे वाले में छुपी हुई है यहां आकरती चोथी आकरती में अंतर नहीं थे तो option number D हमारा answer हो जाएगा और option मतलब आकरती D answer है यह की fourth में मुझूद है तो उन चोथा number लगा देगे सहमत है चोथा वाला हमारा answer हो जाएगा चलिए एक और आकरती देखिएगा यहां पर देखिए क्या कह रहा है यह कौन सी आकरती परश्न आकरती के प्रतिरूप को पूरा करेगी आकरती को पूर्ण करना है देखो भई यहां पर एक अच्छी सी शीज बता रहा हूँ ध्यान से सुनना अगर left right में रखा है तो वो दरपन प्रतिविम का काम करता है ठीक है और अगर उपन नीचे हम देखते हैं तो वहाँ जल प्रतिविम का काम करता है यानि आप बोल सकते है वोटर इमेज का और ये मिरर इमेज का काम करता है आउटसाइड रखते हैं तो अब यहाँ पर अगर देखते हैं कि इस आकरती को हमें पता करना है तो यह जो आकरती होगी न भाई मेरे वो इस वाले की mirror बनेगी या फिर आप ऐसे देखो कि उपर वाली आकरती पता करना है तो नीचे आले की कौन से बनेगी या जल प्रतिविम वाली आकरती बनेगी जिसका हम water image कह सकते है ठीक है इसमें होता क्या है हम दरपन वाली देखते हैं यहां से है ना दरपन वाली देखें तो इसमें पास का पास रहेगा और दूर का दूर तो यह वाली आकरती यहां चली जाएगी यह वाली आकरती यहां चली जाएगी तो यह वाली आकरती यहां चली जाएगी यह आकरती यहां चली जाएगी इसको देखकर पास का पास दूर का दूर, तो हमें यहां पे दू बिंदू नजर आ रहे हैं, यहां पे दू बिंदू नजर आ रहे हैं, बिल्कुल आ रहे हैं, यहां भी दू बिंदू नजर आ रहे हैं, बहुत सुंदर, लेकिन आपको दिख रहा होगा, यह आकरती पूर्ण है, और यह पूर्ण नहीं है, तो ये भी क्या हो जाएगी, गलत हो जाएगी, अब पहला वाला सही है कि चोता सही है, कौन सा सही होगा, तो आपको दिख रहा होगा, ये गुलके-गुलके सब पास में है, तो यहां भी बड़ा गुलका आएगा, और यहां छोटका गुलका है, तो ये गलत हो जाएगा, फर ठीक है भाई या और ये दो कुशेन आपके लिए हैं पेला कुशेन में आपको दिया ही था ये आड़ डबलीू का दूसरा सवाल और ये आड़ डबलीू का तीसरा सवाल करना है छोड़ना नहीं है ठीक है भाई जो भी इसके अंसर है कमड में जरूर दीजिएगा जैसा कि ब झाल झाल